कोरोना के नए वेरिंट नेगबार फिर से लोगों के दिलों की धड़कने बढ़ा दी हैं राजिस्तान सरकार ने कोविड मैनेजमेंट के लिए टीम का गठन किया है तूरिस्ट सीजन में संक्रमन का खतरा बढ़ता है इसलिए लोगों से कोविड एप्रोप्रियेट बिहेव के पालना करने की सलाह दे गई हैं प्रदेश में कोरोना की एंट्री के बाद जीम भजनलाल शर्मा एक्शन मोड में हैं चिकित्सा इवं स्वास्ति विभाग ने प्रदेश में कोविड प्रबंधन के लिए स्टेट कोविड मैनेजमेंट टीम कठिद कर दी है चिकित्सा शिक्षा विभाग के आयुक्त शुप्रसाद नकाते को कमेटी का नोडल अधिकारी नियुक्त किया गया है ये कमेटी कोविड नाइंटीन की रोगथाम और नियंत्रन के लिए राज्य में आवशक गतिविधियों के जिमधारी संभालेगी इधर प्रदेश के सबसे बड़े SMS होस्पिटल के डॉक्टर्स ने भी जिमधारी संभाल ली है हमने पिछले सब्ता ही एक मोगडिल करी थी कैसे इसको देखते वे नियुमोनिया के कैसे इसको देखते वे हमारे यहां दवाईयों की जैसे एंटिवाइटिक्स एंटिपाइरेटिक्स डर्ग्स हैं एंटि अलर्जिक डर्ग्स हैं कप सिरफ्स हैं सारी चीज़ें कोवीड में बहुत पहली दूसरी वेव की अपन जब बात करते हैं कोवीड की उसको देखते वे अब बहुत प्रियाप्त मातरा में अपने पास उक्सिजन उपलब दे कोरोना से बचने के लिए सावधानी ही उपाय है सामान ने सरदी, खांसी, बुखार, जुकाम, कला खराब के लक्षण होने पर होम आईसोलेशन सामान ने लक्षण पर डॉक्टर की सलाह से रोग पर ततकाल काबू पाया जा सकता है लक्षणों के गंभीर या लंबी अवधी होने की स्थिती में अस्पताल में भर्ती होने की सलाह बच्चों, बुज़र्गों और गर्वती महिलाओं पर विशेश ध्यान जाबिटीज, कैंसर, व्रदै रोग और गंभीर बीमारियों के रोगियों को सतर्ख रहने की सलाह विशेशग्यों की माने तो इस बार कोविड अपेक्षाकत माइल्ड इन्फेक्शन जैसा नजर आया है कोविड के बढ़ते मामलों को लेकर जहां केंदर के कोविड के बढ़ते मामलों को लेकर जहां केंदर से लेकर राजय सरकार तक अलर्ट हो चुकी है वहीं लोगों को इसे लेकर जागूर्प करने की अच्छी खासी ज़रुत है क्योंकि संक्र्मन की कड़ी को तोड़ने के लिए लोगों को एक बार फिर से COVID गाइडलाइंस की पालना करनी होगी भले ही कोविट का असर ज्यादा हो या कम, लेकिन सचेत रहने में बोई नुक्सान नहीं है तो फिर क्यों न सावधानी के साथ फिर से कोविड नियमों को अपनाया जाए न्यूजेट इंड आदिस्तान के लिए जैपुर से महेश दाधीच की रिपोर्ट